हेलो दोस्तों, this is Shubham और आप सभी का स्वागत करता हूं मैं synopsis I A S के प्लेटफॉर्म पर। और जैसा कि आपको पता है कि uh, हम दो हज़ार सत्रह के पेपर को आज के लेक्चर में लेंगे। इसका ये सेकंड पार्ट है दो हज़ार सत्रह के क्वेश्चन का। पिछले वाले लेक्चर में हमने कुल मिला जुला के I think अठारह क्वेश्चंस डिस्कस किए थे दो हज़ार सत्रह के, और उसमें हमने देखा था कि कहाँ कहाँ पर हम कुछ अपने इंटेलिजेंट गेसवर्क्स का, अपने कॉमन सेंस का यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो इस कोर्स का नाम है मेंस सीट गारंटी प्रोग्राम। और अगर आप जितनी भी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप उसको समझ सही तरीके से अगर आपने उसको समझा और अपने लाइफ में इस्तेमाल किया, अपने पेपर में इस्तेमाल किया, तो definitely you will have a very very great chance of appearing for mains. ठीक है, तो इसी इन्हीं शब्दों के साथ शुरुआत कर क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन ये कह रहा है कि सरकार ने अभी यू पी आई स्कीम की शुरुआत की है, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। ठीक है, आजकल तो हम यूज़ भी करते हैं यू पी आई से। तो यू पी आई के क्या फ़ायदे हैं? तो जैसा मैंने बताया था कि सरकारी इनिशिएटिव है तो इसका पॉजिटिव पॉजिटिव इम्पैक्ट होना चाहिए। तो पहला ए ऑप्शन कह रहा है कि यू पी आई के इस्तेमाल से मोबाइल वॉलेट्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी ऑनलाइन पेमेंट्स के लिए। ठीक है, ओके, चलो ठीक है, देखते हैं। ये अभी डाउटफुल कैटेगरी में रखते हैं। जिनको पता है वो तो पहले ही बार में ही जांच लेंगे भाई यू पी आई क्या है। लेकिन अगर मान लो कि आपने नहीं पढ़ा हो, ठीक है, आप भाई बिजी रहे हो कहीं और इम्पोर्टेंट कामों में, तो नहीं पढ़ा हो। फिर दूसरा पॉइंट देखते हैं, digital currency will totally replace the physical currency in about two decades. Totally replace, तो मैंने क्या बोला कि कोई बात जब दावे से कही जा रही है तो वो क्या होगी, गलत होगी। तो बी हो गया ऑप्शन गलत। F D I inflows will drastically increase, ये भी बात बहुत दावे से कही जा रही है, तो ये भी हो गया आपका गलत। फिर direct transfer of subsidies to poor people will become very effective, very effective हो जाएगा डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, तो ये भी गलत है। इसमें बातें जो है बहुत दावे के साथ असर्टिव तरीके से कोई बात कही जा रही है, ठीक है, दबाव दे के कोई बात कही जा रही है, तो ये तीनों ऑप्शन गलत हो गए। हमारा ऑप्शन हो गया A, A is the right answer. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट है। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का कोर्स synopsis I A S की प्लेटफॉर्म पर शुरू हो चुका है। उसके कुछ लेक्चर्स फ्री हैं ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट, एंड बाकी कुछ सब्सक्रिप्शन बेस्ड हैं, वो भी आप देख सकते हैं अपनी सहूलियत के अनुसार। तो जितने लोग पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन कोर्स को या ऑप्शनल लेना चाहते हैं वो ज़रूर एक बार देखें, ठीक है। That will be very important. And इतने साल मैंने पढ़ाई की है और उन सारी चीज़ों का निचोड़ मैं उस अपने लेक्चर्स में आपके सामने लेकर आऊँगा, और ये पूरा कंप्लीट कोर्स होगा, ठीक है।
कंप्लीट कोर्स होगा। अभी तक ऑनलाइन किसी ने भी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पूरा पढ़ाया नहीं है, ठीक है। जो लोग दावा करते हैं वो लोग झूठ बोलते हैं। I will finish this off definitely, ठीक है। खैर, moving forward to different forty question number forty five, with reference to agriculture in India, how can the technique of genome sequencing, ठीक है, जो अक्सर समाज न्यूज़ में देखी जाती है, इमीडिएट फ्यूचर में जीनोम सीक्वेंसिंग का एग्रीकल्चर के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा? तो सवाल क्या हो गया, फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी है। फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी का मतलब अनलिमिटेड पोटेंशियल। अब ये चीज ध्यान में रखेंगे और क्वेश्चन के अब ऑप्शंस को पढ़ना शुरू करते हैं। तो genome sequencing can be used to identify genetic markers for disease resistance and drought tolerance in various crops plant. तो जीनोम सीक्वेंसिंग के माध्यम से हम बीमारियों से, फसलों में लगने वाली बीमारियों से और जो सूखा पड़ता है उसके खिलाफ हम फसलों को मजबूत बना पाएंगे, ऐसा क्वेश्चन कह रहा है। तो ऑब्वियस सी बात है सही होगा, फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी है। तो पहला पॉइंट हो गया सही। जब पहला हो गया सही यानी कि बी गलत है, ठीक है। अब चलिए दूसरा ऑप्शन देखते हैं। This technique helps in reducing time required to develop new varieties of crop plants. तो ऑब्वियस सी बात है ये भी सही होगा, फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी है। It can be used to decipher host pathogen relationship in crops. Host और पैथोजन के बीच में क्या रिश्ता होता है फसलों के अंदर, उसको जानने में, डेसिफर करना मतलब कि उसको एनालाइज करना, उसको समझ पाना, ठीक है, तो ये कर पाएगा। तो ऑब्वियस सी बात है तीनों सही होंगे। तो इसका जो सही राइट आंसर हो गया डी, फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी, याद रखेंगे। कुछ लोगों ने कमेंट सेक्शन में पूछा है फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी क्या क्या है, तो भाई बायोटेक्नोलॉजी फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी है, ठीक है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी है, सोलर टेक्नोलॉजी, फिर उसके अलावा आप नैनो टेक्नोलॉजी की बात कर सकते हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात कर सकते हैं, आप इसमें बिग डेटा की बात कर सकते हैं, ठीक है। ऐसे बहुत सारी टेक्नोलॉजीज़ हैं जो अक्सर जो अपकमिंग टेक्नोलॉजीज़ है जो आने वाले समय में बहुत बड़ा रोल अदा करने वाली है इस मानवता के इतिहास में, तो उनको कहा जाता है फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। तो the Parliament of India exercise control over functions of Council of Minister through, यानी कि संसद काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के ऊपर किस तरीके से, इनमें से किन माध्यम से कंट्रोल करने की कोशिश करती है। तो पहला है adjournment motion, question hour, supplementary question. तो ये सब पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। ज़रूरत क्या है, पार्लियामेंट का मतलब क्या है? पार्लियामेंट एक लेजिस्लेटिव बॉडी है, ठीक है। लेजिस्लेटिव बॉडी का मतलब, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर क्या है, एग्जीक्यूटिव बॉडी है। तो पार्लियामेंट का मतलब ही है एग्जीक्यूटिव के ऊपर कंट्रोल रखना, लेजिस्लेचर का एग्जीक्यूटिव के ऊपर कंट्रोल रखने के लिए ही पार्लियामेंट नाम की संस्था बनाई गई है। वहां पर जाके मंत्री, प्रधानमंत्री अपने जो भी उनके मंत्रालय में कामकाज हो रहा है उसकी सम, उसकी पूरी क्लैरिफिकेशन देते हैं कि क्यों काम हो रहा है, क्या उन्होंने डिसीजन लिया, उसमें कितना पैसा खर्च हुआ, सब कुछ। पार्लियामेंट में आप देखें तो क्या होता है, सब कुछ होता है। तो यहाँ पे एडजर्नमेंट मोशन कह लीजिए, क्वेश्चन our कह लीजिए, सप्लीमेंट्री क्वेश्चन कह लीजिए, चाहे नो कॉन्फिडेंस मोशन कह लीजिए, चाहे सेंसर मोशन कह लीजिए, चाहे प्रिविलेज मोशन कह लीजिए, मोशन ऑफ thanks कह लीजिए, everything, each and every activity of parliament is meant to control council of ministers. ठीक है, सिंपल था ये लॉजिक, हमें बस इस्तेमाल करना था। कुछ लोग यहाँ पर बुद्धि लगाने लगेंगे कि भाई ये एडजॉर्नमेंट मोशन नहीं, क्वेश्चन our कर सकते हैं क्योंकि इसमें सवाल पूछे जाते हैं, सप्लीमेंट्री क्वेश्चन भी कर सकते हैं, एडजॉर्नमेंट मोशन रहने देते हैं, ये नहीं होगा तो टू थ्री हो गया, ऑप्शन बी मार के चले आए। तो ये गलत है, कॉमन सेंस यूज करेंगे, D will be the right answer. ठीक है, आगे चले। चलिए फिर पूछा है कि इनमें से ककटिया किंगडम का कौन सा सी पोर्ट था? काकीनाडा, मोटूपल्ली, मची मसूलीपट्टनम और नेल्लूरु। भाई ककटिया किंगडम यानी काकी काकी काका ऐसे जोड़ दिया, काकी का काका के साथ हो गया, बस इधर कर दिया ये। तो ये सब काम नहीं करना है ये, ठीक है। देखो क्वेश्चन नहीं आ रहा है, छोड़ दो। और हम एक और चीज बताना चाहूंगा इस क्वेश्चन के थ्रू कि जितना बड़ा क्वेश्चन होगा, जिसमें जितने बड़े बड़े ऑप्शन जो है ऑप्शन में स्टेटमेंट लिखे होंगे तीन तीन चार चार लाइन के, ठीक है, वो क्वेश्चन करना उतना ही आसान होगा। जितना छोटा क्वेश्चन होगा उस क्वेश्चन को करना उतना ही कठिन होगा। क्यों ये आसान होगा, बड़ा वाला क्वेश्चन क्यों आसान होता है? क्योंकि जितना ज्यादा स्टेटमेंट लिखा होगा उसमें उतने ज्यादा हिंट छुपे हुए होंगे, ठीक है, आप उसको पढ़ के समझ के कर सकते हो। ये तो एकदम सीधा सीधा है, एकदम फैक्चुअल क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये गलती यहां पर नहीं करेंगे, छोड़ दो। कुछ क्वेश्चन छोड़ने के लिए भी आते हैं, ठीक है, तो छोड़ना भी एक बहुत बड़ी कला है इस एग्जाम में। पचपन क्वेश्चन ही आपको सही करने हैं, पचपन से साठ क्वेश्चन, टॉप करना जरूरी तो है नहीं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी के बारे में पूछा गया है, और जैसा कि मैंने बताया था कि ग्लोबल जो शब्द होगा जनरली ये वर्ल्ड बैंक से रिलेटेड होता है, ठीक है। आप देख सकते हैं एशियान एशियान एक रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है, ओ ई सी डी भी यूरोप की रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है, यू एन सीटैड भी अगर आप देखें तो गरीब देशों के लिए ही जनरली काम करता है। एक वर्ल्ड बैंक ही है जो ग्लोबल इंस्टीट्यूशन है, ठीक है। तो ग्लोबल शब्द जुड़ा है तो जनरली वर्ल्ड बैंक से रहेगा, इसको याद रख सकते हैं। लेकिन अगर देखो, फिर भी मैं ये नहीं कह रहा कि हंड्रेड परसेंट हर जगह लगेगा। कुछ लोग अभी कमेंट सेक्शन में आ जाएंगे, वो फिर कुछ कुछ चीज़ें ऐसे ग्लोबल वर्ल्ड वाले ले लेके आ जाएंगे जो वर्ल्ड बैंक से रिलेटेड नहीं होगा। मैं मानता हूं कि ऐसे बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस और इनिशिएटिव्स होंगे, ठीक है। लेकिन मैं एक, अगर आपको एकदम नहीं आ रहा है और आपको कहीं ना कहीं इंटेलिजेंट गेस करना है तो आप इस टेक्निक का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है, पर एट your own risk, मुझे फिर बाद में गाली मत देना, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि with reference to the role of U N Habitat, United Nation Habitat in the United Nation programme programme working towards a better urban future, which of the following statements is are correct? तो यूएन हैबिटेट से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट पूछे गए हैं और ये बोला है कि इनमें से कौन सा सही है। तो पहला है U N Habitat has been mandated by United Nation General Assembly to promote socially and environmentally sustainable towns and cities to provide adequate shelters for all. ठीक है, तो आप देख रहे हैं इसमें आप शब्दों को देख रहे हैं, मैंने कहा था कि सब शब्दों को देखिए, जिस भी ऑप्शन में से भारी शब्द हैं, ठीक है, social, inclusive, inclusive, democratic, democratic, equity, poverty reduction, ठीक है, पावर्टी एलिविएशन या रिडक्शन लिख सकते हैं, एम्पावरमेंट या सस्टेनेबल, uh, इस तरीके के जहां जहां पर जिस ऑप्शन में uh, भारी भारी शब्दों का इस्तेमाल होगा वो जनरली ऑप्शन सही होते हैं, ठीक है। तो आप इस ऑप्शन को ध्यान से पढ़ेंगे कि ऐसे जनरल असेंबली ने बनाया है एक ऐसे शहरों का निर्माण करना जिस जो सामाजिक रूप से और एनवायरमेंटल रूप से सस्टेनेबल हो, जो हर आदमी को के सर पर छत पहुंचा सके। तो कितनी अच्छी सी बात कही गई है, और ये चूंकि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन से संबंधित ये बात कही गई है तो एक अच्छी सी बात कही गई है, और यू एन एक हमेशा जब भी काम कोई करता है तो अच्छा ही अच्छा ही करता है, ठीक है, कॉमन सेंस की बात है, ठीक है। अब इसमें कुछ लोग सोचेंगे कि भाई U N national general assembly ने शायद इसको पास नहीं किया है और ये कुछ जनरल असेंबली यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, जरूर यू पी एस सी फंसाने की कोशिश कर रही है। ऐसा नहीं है, यू पी एस सी कभी भी फंसाने की कोशिश नहीं करती है, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए पार्ट वन हो गया सही, दूसरा देखते हैं option. Its partners are either government और urban local urban authorities only. तो मैंने बताया था कोई भी बात ऐसे only, not at all, everything, इस तरीके के अगर वर्ड जुड़े होते हैं किसी भी स्टेटमेंट में तो वो जनरली गलत होता है। तो पहला सही है, दूसरा गलत है। अब चलिए ऑप्शन पर आते हैं, देखते हैं कि क्या क्या हटा सकते हैं। दूसरा गलत है तो ए हट गया, ठीक है, सी हट गया। अब देखते हैं तीसरा, U N Habitat contributes to overall objective of United Nation system to reduce poverty, to promote access to safe drinking water, basic sanitation. तो ऑब्वियस सी बात है, हैबिटेट की बात की जा रही है, गरीबी हटाने की बात की जा रही है, साफ पानी पहुंचाने की बात की जा रही है, स्वच्छता की बात की जा रही है, तो ये भी सही ही होगा। कोई भी बात दावे के साथ इस थर्ड ऑप्शन में नहीं कही जा रही है।
एक सिंपल, बहुत ही माइल्ड लैंग्वेज में, बहुत ही मॉडेस्ट भाषा में कहा जा रहा है कि यूएन हैबिटेट के माध्यम से गरीबी को दूर करेंगे, जनता तक साफ पानी पहुंचाएंगे, स्वच्छता का भी हम ख्याल रखेंगे। तो तीसरा भी ऑप्शन हो गया हमारा सही और हमारा आ गया आंसर बी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। With reference to National Skill Qualification Framework N S Q F, which of the following statements given below is are correct? With reference to national N S Q F, ठीक है, दिया हुआ है। अब देखते हैं अंडर N S Q F, अब ये देखिए सरकारी गवर्नमेंट की स्कीम है, ध्यान में आ गया, गवर्नमेंट की स्कीम है, यानी कि इसके पॉजिटिव एस्पेक्ट्स के ऊपर ही क्वेश्चन पूछेगा। ठीक है, तो चलिए अब इस चीज को ध्यान में रखना है कि पॉजिटिव, जो भी ऑप्शन पॉजिटिव दिखाएगा इस स्कीम को वो वो सही होंगे। Under N S Q F, a learner can acquire the certification for competency only through formal learning. आप अगर यहाँ पर N S Q F में आते हैं, अगर आपने कहीं पे फॉर्मल लर्निंग, कहीं पे डिग्री हासिल नहीं की है, आपने किसी अपने गुरु के थ्रू, जैसे फॉर्मल लर्निंग इनफॉर्मल लर्निंग क्या होता है, जैसे मान लीजिए कि एक मोबाइल, आपने अगर मोबाइल बनाना सीखा किसी आ, उसमें I T I में जाके, फिर आपको डिग्री मिल गई कि आपने मोबाइल बनाना सीख लिया, तो that is formal learning. आप अगर किसी अपने उस्ताद के यहाँ रहते रहते उसकी दुकान पर काम करते करते सीखते हैं तो that is informal learning. ठीक है, तो फॉर्मल और इनफॉर्मल दोनों को ही इंक्लूड किया गया है इसमें। ठीक है, तो ये पॉजिटिव एस्पेक्ट नहीं है, ये नेगेटिव में दिखा रहा है सरकारी स्कीम को, तो ये हो गया गलत। तो पहला हो गया गलत, यानी ए बाहर चला गया, सी बाहर चला गया। अब सेकंड ऑप्शन देखते हैं। An outcome expected from implementation of N S Q F is the mobility between vocational and general education. N S Q F के माध्यम से जो लोग काम कर रहे हैं वो पढ़ाई करने जा सकते हैं, पढ़ाई करने वाले पढ़ाई के साथ साथ अपनी वोकेशनल ट्रेनिंग भी कर सकते हैं, तो अच्छी चीज़ है। ठीक है, कि काम करने के साथ साथ आप पढ़ाई भी कर सक सकें और पढ़ाई करने के साथ साथ आप कुछ आ, काम भी कर सकें, अर्न वाइल you learn. तो ये हो गया सेकंड ऑप्शन is right, तो इसका जो हमारा जवाब हो गया that will be B. ठीक है, चले आगे, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। If you want to see gharial in their natural habitat, कहाँ पे घड़ियाल इंडिया में पाए जाते हैं ये पूछा है। देख रहे हैं ये फिर से क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, Bhitarkanika mangrove, Chambal river, Pulicat, Deepor Beel. तो फिर से क्वेश्चन घड़ियाल वाला क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, तो इसका जो सही जवाब है वो है चंबल रिवर।
ठीक है। और आपको सिर्फ यही ध्यान नहीं रखना है, आपको भितरकनिका मैनग्रोव्स के बारे में में भी पढ़ना है, उसके आठ दस पॉइंट जो इंपॉर्टेंट है, उसकी लोकेशन, वहाँ पर कौन कौन से जीव जंतु पाए जाते हैं, वहाँ का वेजिटेशन कैसा है, कौन सी नदी बहती है, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको भितरकनिका मैनग्रोव्स के बारे में पता होनी चाहिए। सेम वे आपको पुलिकट लेक के बारे में भी यही सेम चीज़ करनी है, डिपोर बील के बारे में भी करनी है, ठीक है। तो ये याद रखेंगे। आप देख सकते हैं पुलिकट लेक का क्वेश्चन फिर से रिपीट हो रहा है, चंबल रिवर के ऊपर ऑलरेडी क्वेश्चन फिर से पूछा जा चुका है पहले भी, भितरकनिका मैनग्रोव्स के ऊपर भी क्वेश्चन पहले पूछा जा चुका है। तो देख रहे हैं चीज़ें फिर से रिपीट होती हैं, क्वेश्चन बस क्वेश्चन का एंगल चेंज हो जाता है, चीज़ें रिपीट होती हैं। इसी वजह से बार बार कहता हूँ कि टेन ईयर्स के क्वेश्चन को सॉल्व करना है और उसके ऊपर इंटरनेट पे इंटरनेट रिसर्च करनी है और इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स को इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स को या तो आप पढ़ लीजिए अगर आपको अपने नॉलेज पे, अपनी मेमोरी पे भरोसा है, या तो इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स के आप नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Nation wide soil health card scheme सरकार लेकर आई है, यानी सरकारी स्कीम है, यानी कि सब कुछ पॉजिटिव पॉजिटिव रहेगा। तो इससे क्या होगा? Expanding the cultivable area under irrigation, ठीक है। सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम से कल्टीवेबल एरिया एक्सपैंड हो जाएंगे, ठीक है। दूसरा है enabling the banks to access the quantum of loans to be granted to farmers on the basis of soil quality. तो ये चीज गलत है। क्या क्वेश्चन कह रहा है कि इससे बैंकों को ये होगा कि सॉइल हेल्थ, जो सॉइल रिपोर्ट होगी उसी के बेसिस पे ही सिर्फ फार्मर्स को लोन मिलेगा। तो ये फार्मर्स के लिए दिक्कत वाली बात हो गई और बैंकों के लिए कितने चैलेंज की बात हो गई। अब कोई फार्मर मान लो उसका खेत कम उपजाऊ है, और कम उपजाऊ खेत के बेसिस पे अगर वो बैंक से लोन लेने जाएगा तो उसे लोन कम मिलेगा। तो वो हो सकता है कि वो अपनी अपने खेत की मिट्टी न ले जाके किसी और खेत की मिट्टी उठा के जाके उसका सॉइल टेस्टिंग करा दे, बैंक को बेवकूफ़ बना दे, या अपने खेत की मिट्टी में थोड़ा बहुत खाद वाद मिला के ले जाके बैंक को दे दे। तो this is not practical. Common sense की भी बात करें तो this is this second option is not practical. ये सेकंड वाला ऑप्शन प्रैक्टिकल ही नहीं, तो ये हो गया गलत। तो सेकंड ऑप्शन हो गया गलत। तो अब देखते हैं, ऑप्शन हटा लेते हैं, ए हट जाएगा, सी हट जाएगा और डी हट जाएगा। जो सही जवाब आएगा that will be B, checking the over use of fertilizer in farmland, ठीक है, फर्टिलाइजर इन फार्मलैंड। तो वन एंड थ्री, अगर मान लीजिए कि वन भी होता ऑप्शन, वन और थ्री ऑप्शन भी होते तो दोनों सही हो सकते थे, लेकिन चूंकि सेकंड ऑप्शन को हटाने के बाद सिर्फ थर्ड ऑप्शन ही बचता है, तो और right answer will be B, ठीक है। चलिए अब ओ एल ई डी के बारे में पूछा है, ऑर्गेनिक लाइट एमिटिंग डायोड। तो ये भी एक तरीके से फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी है, यानी कि unlimited potential. O L E D से आप फ्लेक्सिबल आप फ्लेक्सिबल स्क्रीन बना पाएंगे, हाँ बना पाएंगे। फिर रोल अप डिस्प्ले बना पाएंगे, चटाई जैसा डिस्प्ले बना पाएंगे, ऐसे चटाई की तरह खोल दिया फिर उसको लपेट के चल दिए, ठीक है, कितना आसान हो जाएगा। बचपन में इस तरीके का अगर ओ एल ई डी हमारे पास होता तो फिर दोस्तों के बीच में फिर वो मैसेजिंग नहीं होती कि अरे मेरे घर पे कोई नहीं है, आ जाओ तुम लोग सब लोग सी डी प्लेयर लेकर, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें नहीं करनी पड़ेंगी, आपके पास मस्त अपना खुद का है, छोटा मोटा अपने कहीं पर भी बिछाया जंगल में चार दोस्त बैठ गए और देख रहे हैं मस्त, ठीक है। तो खैर अभी ये फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी है, अब हमने वो फ़ायदा नहीं उठाया लेकिन हमारे बच्चे शायद उठा पाएँ। तो फ्लेक्सिबल डिस्प्ले बनाना आसान हो जाएगा, रोल अप डिस्प्ले बनाना आसान हो जाएगा, ट्रांसपेरेंट डिस्प्ले बनाना आसान हो जाएगा। तो हाँ भैया सब कुछ हो जाएगा, ठीक है। एनीवेज चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। National Payment Corporation of India N P C I helps in promoting financial inclusion in the country. N P C I has launched RuPay, a card payment scheme. तो ये सरकारी इनिशिएटिव है और जैसा कि मैंने बताया था जहाँ पर भी इंक्लूजन शब्द की बात हो, ठीक है, और देश में फाइनेंशियल इंक्लूजन बढ़ाने की बात हो, वित्तीय क्या सम सम वित्तीय समता या समावेशिता कुछ ऐसे बोलते हैं हिंदी में, तो फाइनेंशियल इंक्लूजन बढ़ाने की बात हो, कुछ अच्छा अच्छा करने की बात हो, तो वो सही होगा। तो first option will be right. तो बी हमारा हट गया, डी हट गया, अब ए और सी में से कंफ्यूजन है। आगे आपकी किस्मत, अगर आपने थोड़ा बहुत पढ़ा होगा कि रूपे कार्ड किसने लॉन्च किया है तो आप लिख सकते हैं, अगर नहीं पढ़ा है तो भी आप at least fifty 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 sorry fifty fifty तो कम से कम है ही। अब आपकी किस्मत है, आपका अगर पढ़ाई की है तो शायद वो नॉलेज काम आ जाए, ठीक है। तो इसका वैसे तो सी होगा ऑप्शन, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। What is are the most likely advantages पूछा है, most likely advantages of G S T. Most likely मतलब कि एकदम सटीक हमें इसका आ, आ, वो खोजना है, एडवांटेज खोजना है, जनरल एडवांटेजेस नहीं खोजने हैं कि जी एस टी से गरीब सबके अकाउंट में पंद्रह लाख रुपए आ जाएगा, जी एस टी से सब लोग अंबानी बन जाएगा, इस तरीके का नहीं, ठीक है। हमें बहुत ही सटीक इसका जो जवाब होगा वो खोजना है। तो चलिए पहला देखते हैं, सरकारी इनिशिएटिव है तो जनरली इसके पॉजिटिव एस्पेक्ट्स पर ध्यान देंगे। तो पहला है कि it will replace multiple taxes collected by multiple authorities and will thus create a single market in India. तो मल्टीपल टैक्सेस हट जाएंगे, मल्टीपल अथॉरिटीज खत्म हो जाएंगी, यानी जनता के लिए सहूलियत हो जाएगी, जनता के भले के लिए ये इनिशिएटिव लिया गया है, यानी कि पहला जो पॉइंट है वो पॉजिटिव है, ठीक है। दूसरा पॉइंट कह रहा है it will drastically reduce current account deficit of India and will enable to increase its foreign exchange reserve. अब देख रहे हैं ड्रास्टिकली रिड्यूस है तो ये पॉजिटिव, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे पॉजिटिव कर दिया, पॉजिटिव पॉजिटिव करके आप कुछ भी मार देंगे, है पॉजिटिव, लेकिन इसमें शब्दों को भी ध्यान देना जरूरी है कि ड्रास्टिकली रिड्यूस कर देगा कैड को और फॉरेन एक्सचेंज को भयंकर तरीके से बढ़ा देगा। तो this option, यहाँ पर बात बहुत ही असर्टिव तरीके से कही जा रही है, ठीक है, बहुत ही असर्टिव तरीके से कही जा रही है, तो ये गलत होगा। सेकंड ऑप्शन will be गलत, first option will be right. तो सेकंड वाले को हटा देते हैं, ठीक है। अब चलिए तीसरे ऑप्शन पे आते हैं। It will enormously increase the growth of the size of economy of India and will enable to overtake China in near future. भयंकर रूप से देश की इकोनॉमी को बढ़ा देगा और हम तुरंत चाइना को पछाड़ कर आगे बढ़ जाएंगे। है तो ये पॉजिटिव, लेकिन इसमें शब्दों को देखिए, इनॉर्मसली इंक्रीज। अगर मान लीजिए इस स्टेटमेंट को दूसरे शब्दों की तरह, दूसरे शब्दों में लिखा होता कि it will help our economy to increase या it will be beneficial for India's economy and will make India's economy competitive, more competitive in comparison to China, इस तरीके का अगर स्टेटमेंट दिया होता, ठीक है, तो ये सही हो सकता था। या अगर सेकंड वाला जो ऑप्शन है वो अगर इस तरीके से लिखा होता कि G S T will help India to check its current account deficit and increase its foreign exchange reserve, it will be beneficial for India's foreign exchange reserve, इस तरीके का अगर लाइन होता है, it will be beneficial, G S T will be beneficial for India's forex and it will also help in checking या help in reducing our current account deficit, तो ये ऑप्शन सही हो सकता था। ठीक है, शब्दों देखिए मीनिंग सेम है, शब्दों का सारा खेल है, शब्दों की बाजीगरी करी गई है, उसी चीज को हमें यहां पर पिक करना है। ठीक है, तो ये बात है, मीनिंग सेम रहेगी, लेकिन जैसे ही हम वर्ड्स के चुनाव, यू पी एस सी किन वर्ड्स को चुन रही है अपने ऑप्शन में, किन शब्दों के चुनाव करके वो ऑप्शन फ्रेम कर रही है, इस चीज को समझना जरूरी है। तो ड्रास्टिकली रिड्यूस शब्द का यूज किया गया है, तो ये नहीं होगा। इनॉर्मसली इंक्रीज हो जाएगी इंडिया की इकोनॉमी और, और हम जल्दी ही कुछ ही समय में चाइना की इकोनॉमी की, हम चाइना की ऐसी की तैसी कर लेंगे, तो ये भी गलत हो गया। तो इसका जो सही जवाब होगा one only, A will be the right answer. ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। In India it is legally mandatory for which of the following to report on cyber security incidents. Cyber security के अगर हमला होता है तो उसको रिपोर्ट करना सरकार की जो विभाग है, जैसे कि सर्ट इन करके है, computer emergency response team, CERT In हो गया, ठीक है, नेशनल टेक्निकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ये सारी बॉडीज बनाई गई हैं जिनका जिनको रिपोर्ट करना होता है अगर कोई भी साइबर अटैक होता है तो।
तो अब ऑप्शन दिया है सर्विस प्रोवाइडर्स, जितने भी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स हैं उनको मैंडेटरी है रिपोर्ट करना, डेटा सेंटर जो लोग डेटा सेव करते हैं जनता का उनको रिपोर्ट करना है, बॉडी कॉर्पोरेट जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं उनको रिपोर्ट करना है। भैया सबको करना है, जो भी बड़ी कंपनियां हैं, जो भी डेटा सेंटर्स हैं, जो भी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, या बैंक्स जो हैं जितने भी इंडिया के हैं, या मान लीजिए कोई फ्लाइट है या रेलवे का नेटवर्क है, जो भी इतने इम्पॉर्टेंट जो भी इंस्टीट्यूशंस हैं वहाँ पर अगर साइबर अटैक होता है तो रिपोर्ट करना होगा भाई, ठीक है। तो तीनों होगा इसमें, फिर एक्स्ट्रा दिमाग मत लगाइए। यहाँ पर क्या करते हैं लोग, गलती क्या करते हैं लोग, दिमाग लगाने लगते हैं कि भाई सर्विस प्रोवाइडर तो इंपॉर्टेंट है, डेटा सेंटर जो लोग रखते हैं ये भी इंपॉर्टेंट है, पर ये प्राइवेट कंपनी से क्या लेना देना। ठीक है प्राइवेट कंपनी तो प्राइवेट है, उसके ऊपर साइबर अटैक हो चाहे ना हो, उसको सरकार से उसको क्या लेना देना है। तो ये सब एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है। मेंटल यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा मेंटल पावर दिखाने की ज़रूरत नहीं है, कॉमन सेंस का यूज़ कीजिए और आप सही टिक करेंगे। जहां पर आपने एक्स्ट्रा दिमाग लगाया, ओवर एनालिसिस करी, ओवर थिंकिंग करी, आप मान लीजिए कि आपका ऑप्शन गलत ही चूज होगा, क्योंकि जैसे ही आपने सोचा बहुत सारे डाउट्स क्रिएट होने लगते हैं, ठीक है। फिर आदमी अर्जुन जैसा हो जाता है, युद्ध में खड़ा है लेकिन समझ में नहीं आ रहा है कि युद्ध लड़ना है कि नहीं लड़ना है, कि वन बी मारें कि डी मारें या भाग जाएं एग्जामिनेशन सेंटर से ही। तो ये चीज़ नहीं करनी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Tax revenue as a percent of G D P of India has steadily increase in the last decade. याद आया मैंने ये ऐसा बात कही थी कि कभी भी परसेंट की बात हो या रेशियो की बात हो, रेशियो या परसेंट की बात हो, तो दस सालों में लगातार कोई परसेंट और रेशियो के लगातार बढ़ने या घटने की जो संभावना होती है वो काफी कम होती है, ठीक है। एब्सोल्यूट नंबर्स में चीजें बढ़ती हैं। जैसे अगर ये पूछ देता कि टैक्स रेवेन्यू क्या इंडिया का पिछले दस सालों में स्टेडीली बढ़ा है, तो ये हो सकता है कि सही होता। या ये पूछता कि क्या इंडिया की जी डी पी पिछले दस सालों में स्टेडली बढ़ी है, तो आप लिख सकते थे हाँ शायद हो सकता है। परसेंट देखो, एब्सोल्यूट एब्सोल्यूट टर्म्स में जी डी पी बढ़ी है, लेकिन परसेंटेज वाइज आप जी डी पी हमारी कंसिस्टेंटली नहीं बढ़ी। यहां पर तो टैक्स रेवेन्यू और जी डी पी बटा जी डी पी पूछ रहा है कि ये जो रेशियो है क्या ये कंसिस्टेंटली बढ़ा है आगे, ऐसा क्वेश्चन पूछ रहा है। तो that will be wrong, option one will be wrong. And second option is fiscal deficit as a percent of G D P. अब देखिए यहां पर भी fiscal deficit as a percent of G D P पूछ रहा है इंटू हंड्रेड।
तो ये भी नहीं बढ़ेगा कंसिस्टेंटली दस सालों में, तो ये भी गलत हो गया। और ये क्वेश्चन कहाँ से पूछे जाते हैं? इकोनॉमिक सर्वे से। अगर आप ये इंटेलिजेंट गेसिंग सीख लेंगे तो आपको इकोनॉमिक सर्वे में बहुत ज़्यादा सर खपाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप हल्का मोटा उसका इकोनॉमिक सर्वे का जिस्ट पढ़ सकते हैं जो आपको मेंस में काम आएगा। अक्सर मैंने देखा है लोग प्रीलिम्स के लिए इकोनॉमिक सर्वे रट रहे होते हैं, उतना सब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वैसे भी इकोनॉमिक सर्वे से डेटा पूछेगा, डेटा आपको याद नहीं आएगा। और कुछ स्कीम्स हैं वो आप आराम से कर सकते हैं, या उसका कोई आप यूट्यूब पे लेक्चर देख लीजिए, जो भी इकोनॉमिक सर्वे में स्कीम्स और सारी चीज़ें वो लेक्चर देख लीजिए दो ढाई घंटे का, उससे आपका आपकी मेहनत बच जाएगी। या आप इकोनॉमिक सर्वे के लिए एक और काम कर सकते हैं, इकोनॉमिक सर्वे के ऊपर जो कोचिंग, जो अलग अलग कोचिंग्स है जिनके पूरे एक डेडिकेटेड मॉक पेपर होता है, डेडिकेटेड मॉक पेपर जो होता है जिसमें सौ सवाल होते हैं पूरे इकोनॉमिक सर्वे के ऊपर होते हैं, वो आप सॉल्व कर लीजिए और उसके सोल्यूशन को अच्छे से पढ़ लीजिए, उसके सोल्यूशन को जो उसका सोल्यूशन वो लोग देते हैं, उतने में भी आपका इकोनॉमिक सर्वे प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव में तो कम से कम पूरा हो ही जाएगा। पूरा इकोनॉमिक सर्वे हर साल तीन तीन चार चार सौ रुपए का खरीद के लाकर मेहनत करके अपना समय वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये भी हो गया गलत, ये भी हो गया गलत, तो नीदर वन not to इसका आंसर हो गया डी, ठीक है। चलिए नाइन्टी नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है आज का। Out of the following statements choose the one that brings out the principle underlying cabinet form of government. कि कैबिनेट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के पीछे का सिद्धांत क्या है, ये सवाल पूछ रहा है। तो ये पहला है कि ये एक अरेंजमेंट है minimising the criticism against government whose responsibilities are complex and hard to carry out to the satisfaction of all. यानी कि सरकार को बचाने के लिए कैबिनेट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बनाया गया है, क्या तो बेवकूफ़ी वाली बात है। फिर दूसरा है it is a mechanism for speeding up the activities of government whose responsibilities are increasing day by day. सरकार के कामकाज करने की चीज़ को तेज करने के लिए कैबिनेट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बनाया गया, तो ये कोई बात जची नहीं, फिर भी इसको डाउटफुल कैटेगरी में रखते हैं। चलिए अगला देखते हैं। It is a mechanism of parliamentary democracy for ensuring collective responsibility of the government to the people. जनता के प्रति जवाबदेही तय करने के लिए, डेमोक्रेसी के, प्रजातंत्र के सिद्धांतों को आगे बढ़ाने के लिए कैबिनेट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बनाया गया है। तो देख रहे हैं ये स्टेटमेंट सबसे बेहतर, सबसे सटीक, इसमें डेमोक्रेसी वर्ड का यूज़ किया गया है, इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी टुवर्ड्स पीपल, सरकार की जवाबदेहिता और अकाउंटेबिलिटी तय करने की बात कही गई है, तो ये जनरली सही होगा, ठीक है। तो C will be our right answer. कुछ देख रहे हैं कि क्वेश्चन की लैंग्वेज को पढ़ के भी आप क्वेश्चन को अच्छे तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। आपने सिर्फ क्वेश्चन की लैंग्वेज थोड़ा सा समझ ली, उसके पीछे का भाव समझ लिया, तो you will be able to solve that question without knowing about it, ठीक है।
चलिए, तो ये था आज का सेशन। ऐसे ही मैं दो हज़ार अठारह और उन्नीस के बचते हैं तो ये भी करता रहूँगा, बीच बीच में अठारह का भी दिखाऊंगा, उन्नीस का भी दिखाऊंगा। फिर अगर आप लोगों को और ज़रूरत होगी तो दो हज़ार ग्यारह बारह का भी हम डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा and please do share these lectures with your friends and don't forget to subscribe, ठीक है। सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा Synopsis I A S का जो यूट्यूब चैनल है। उसके अलावा पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ऑप्शनल शुरू हुआ है पबैड, वो ज़रूर देखिएगा, बहुत अच्छा रहेगा। जितने भी लोग पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन लेना चाहते हैं उनके लिए खास बात है। मेरी एडवाइस है, do do just try it. आप यूट्यूब पे फ्री लेक्चर्स आप देखेंगे and you will definitely feel the difference between what I have taught and what others have taught anywhere else, ठीक है। तो ज़रूर देखिए, मिलते हैं अगले लेक्चर में। Thank you, thanks for watching, have a nice day, all the best.